नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का US Study 76 पर। तो आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे विश्व की झीलें। तो टॉप 25 प्रश्न हैं विश्व की झीलों से संबंधित, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो 25 प्रश्न आज मैं आपको कराऊंगा यहाँ पर। तो बड़ा ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा, ठीक है, उनको याद रखिएगा। और ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के, ये किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन फर्स्ट हमारा है, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? विश्व की सबसे बड़ी झील, ठीक है, वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक, विश्व की सबसे बड़ी झील। ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन ए कैस्पियन सागर, ऑप्शन बी अरल सागर, ऑप्शन सी सुपीरियर झील, ऑप्शन डी विक्टोरिया न्यांजा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर है। यहाँ पर आप लोग कह रहे होंगे कि यहाँ पर पूछा जा रहा है बड़ी झील और आप बता रहे हैं कैस्पियन सागर। तो यहाँ पर क्या है, ये झील ही है, बहुत बड़े आकार में होने की वजह से इसको सागर कह दिया गया है, लेकिन ये क्या है, झील ही है, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, विश्व की सबसे बड़ी, अब यहाँ पर देखिए मीठे जल की झील पूछा गया था, विश्व की सबसे बड़ी झील। अब यहाँ पर पूछा गया विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है, तो कौन सी हो जाएगी? यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए दे रखा है Victoria, option B Superior, option C Baikal, option D Michigan. तो यहाँ पर आपकी हो जाएगी ऑप्शन बी बिल्कुल राइट, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट, सुपीरियर झील हो जाएगी विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील, जो कहाँ पर, उत्तरी अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका में है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? सर्वाधिक गहरी झील है विश्व की सबसे। और ये देख सकते हैं यहाँ पर यूपी पीसीएस 2002 में क्वेश्चन ये पूछा गया। हमने कहा था जैसा कि कि ये क्वेश्चन जो आप लोगों को कराएंगे कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं। और देखिए यहाँ पर बढ़िया लेवल यानी कि यूपी पीसीएस में ये आया हुआ क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग वीडियो पूरी देखें और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप लोगों को आने वाली और भी अच्छी अच्छी ये एमसीक्यू क्वेश्चन टाइप की वीडियो आप लोगों को मिल जाएंगी और आप अपनी तैयारी बढ़िया कर सकते हैं। तो विश्व की सबसे सर्वाधिक गहरी झील कौन सी? Option A Titicaca, option B Victoria, option C Baikal, option D मृत सागर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बैकाल, ऑप्शन सी सही हो जाएगा बैकाल। विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है बैकाल। और ये क्या है, बैकाल में है। बैकाल कहाँ, साइबेरिया में है, ठीक है। और इसकी औसत गहराई कितनी है, सैंतालीस सौ फीट है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। अब यहाँ पर पूछा गया विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील, सैलिनिटी वाली झील कौन सी है, लवणीय झील। ऑप्शन ए कैस्पियन सागर, ऑप्शन बी अरल सागर, ऑप्शन डी वान झील, ऑप्शन डी मृत सागर। तो यहाँ पर आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यानी वान झील जो है विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है, ठीक है। ये कहाँ पर पड़ती है, तुर्की में। और इसकी लवणता कितनी है, तीन सौ अड़तीस परसेंट। लवणता कितनी है, तीन सौ अड़तीस परसेंट इसकी लवणता है, ठीक है।
और अब बात कर लेते हैं यहाँ पर मृत सागर। मृत सागर सेकंड नंबर पर आती है, फ़र्स्ट नंबर पर आती है बान झील। मृत सागर क्या है, ये सेकंड नंबर पर आती है। इसकी लवणता कितनी है, इसकी लवणता है दो सौ तैंतालीस, इसकी लवणता है दो सौ तैंतालीस मृत सागर की, ठीक है। और बान झील की लवणता कितनी है, तीन सौ अड़तीस। तो ये बान लेक के दूसरे नंबर पर खारी झील आती है, कौन सी, मृत सागर, फर्स्ट नंबर पर वान झील। चलिए देखते हैं question number five. Question number five है, समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील कौन सी है? समुद्र तल से भी सर्वाधिक नीची झील कौन सी है? ऑप्शन ए अरल सागर, ऑप्शन बी कैस्पियन सागर, option C Baikal, option D मृत सागर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आप लोगों का, तो यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन डी मृत सागर। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील कौन सी है, मृत सागर। तो चलिए देखते हैं, तो चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील, नौकायन मतलब जिसमें नाव वगैरह चलाई जा सके। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील कौन सी? Option A Titicaca, option B Maracaibo, option C Athabasca, option D Ladoga. तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट, टिटिकाका। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नौकायन झील कौन सी है? टिटिकाका। ये कहाँ पड़ती है? दक्षिण अमेरिका में, यानी कि साउथ अमेरिका में, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ऑप्शन ए मृत सागर, ऑप्शन बी कैस्पियन सागर, ऑप्शन सी बान झील, ऑप्शन डी अरल सागर। तो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा कैस्पियन सागर, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है और सबसे बड़ी भी कौन सी है? कैस्पियन सागर। तो एक बात और आप लोग जान लीजिए कि अगर आप लोगों को इन क्वेश्चन की पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ चाहिए के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप टेलीग्राम पे जाइए और वहाँ पर सर्च करिए US study seventy six नाम का चैनल होगा, उसको ज्वाइन करिए। वहाँ पर आप लोगों को ये सेम टू सेम इस क्वेश्चन की जो पीडीएफ है आप लोगों को मिल जाएगी। इसके बाद आप लोग बाद में भी चाहें तो इसका तैयारी कर सकते हैं और वीडियो देख के साथ साथ भी तैयारी कर सकते हैं अपनी। और भी जानकारी के लिए और भी जैसे नॉलेजेबल चीज़ें हैं उनके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, आप U S study seventy six Instagram पर सर्च करिए, वहाँ से आप फॉलो करिए, वहाँ से भी आपको पढ़ने हेतु जानकारियाँ मिलती रहेंगी। यानी कि आपके जो डेली के करंट अफेयर्स वगैरह होते हैं वो भी मिलती रहेंगे आप लोगों को। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित नौगम्य झील है, जैसे कि नौगम्य झील है, ऑप्शन दे रखा है टिटिकाका, option B T C Sikru, option C Rudolf, option D Edward. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, जैसे अभी पूछा गया था नौकायन झील, यहाँ पर पूछा गया नौगम्य झील, बात एक ही, तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, टिटिकाका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे है? कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे है? देखिए क्वेश्चन पूछा गया यूपीएससी 2012 में, यूपीपीसीएस 2012 में।
Option A Kazakhstan Uzbekistan, option B Kazakhstan Turkmenistan, option C Azerbaijan Uzbekistan, option D Kazakhstan और रूस। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल ए राइट हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट जाएगा आपका, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा कि अरल सागर किनारे कौन सा युग में यहाँ पर है, कजाकिस्तान है और उज्बेकिस्तान है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन है, अमेरिका के झील प्रदेश में सम्मिलित पांच झीलों में कौन सी पूर्णतः संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? तो अमेरिका में जो पांच झीलों का है उनमें से पूर्णतः कौन सी संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? तो यहाँ पर देखिएगा कौन सा हो जाएगा, Option A Superior, option B Michigan, option D Erie, option D Ontario. तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट, मिशिगन, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट मिशिगन हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विक्टोरिया झील अवस्थित है या स्थित है? विक्टोरिया झील कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका में, ऑप्शन बी बोलिविया में, ऑप्शन सी पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन डी पूर्वी अफ्रीका में। तो यहाँ पर राइट हो जाएगा ऑप्शन डी पूर्वी अफ्रीका में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ, यानी क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगती? I S दो हज़ार तीन में पूछा गया क्वेश्चन है, डायरेक्ट यहाँ से देख लीजिए आप लोग। तो किस लेवल की ये क्वेश्चन हम आप लोग करा रहे हैं, आप लोग खुद ही देख सकते हैं, बढ़िया लेवल के हैं। निम्नलिखित में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? जैसे कि ऑप्शन दे रखा है Armenia, option B Azerbaijan, option C Kazakhstan, option D Turkmenistan. ये चार दे रखे हैं देश, इनमें से कौन से देश है जो वो कैस्पियन सागर से नहीं लगता है? तो यहाँ पर हो जाएगा option A Armenia, option A बिल्कुल राइट हो जाएगा आर्मेनिया। अजरबैजान, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान क्या है, ये कैस्पियन सागर से इनकी सीमा शेयर होती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। ये भी देखिए I S दो हज़ार में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? यहाँ पर चार झीलें दे रखी हैं, तो इनमें से कोई एक झील ऐसी होगी जो तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। जैसे देखिए ऑप्शन दे रखा है A Chad, option B Malawi, option C Victoria, option D Zambezi. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा विक्टोरिया, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा विक्टोरिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। कैस्पियन सागर स्थित है, कैस्पियन सागर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए रूस और ईरान के बीच, ऑप्शन बी सऊदी अरब और मिस्र के बीच, ऑप्शन सी मिस्र और लीबिया के बीच, ऑप्शन डी लीबिया और इजराइल के बीच। तो कैस्पियन सागर स्थित है रूस और ईरान के बीच, ऑप्शन ए इसमें भी बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है? नहीं है। देखिए कैस्पियन सागर है, ठीक है, बैकाल सागर और ग्रेट साल्ट लेक और बान झील, इनमें से आप लोगों को बताना है। जैसे कि बान झील भी बताई थी, ये भी क्या है, इसमें भी लवणता है और कैस्पियन सागर में भी है और ग्रेट साल्ट लेक में भी है, तो किसमें नहीं है? बैकाल सागर में नहीं है। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो खारे पानी की झील कौन सी नहीं है? बैकाल नहीं है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। विक्टोरिया झील या विक्टोरिया लेक किन अफ्रीकी देशों के मध्य में स्थित है? किन अफ्रीकी देशों के मध्य में स्थित है? देखिए ऑप्शन दे रखा है Tanzania, Kenya, Uganda. Option B Kenya, Ethiopia, Sudan. Option C Tanzania, Zambia, Zaire. Option D Kenya, Tanzania, Mozambique. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, तंजानिया, कीनिया, युगांडा। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? Option A Finland, option B Thailand, option C Netherland, option A D Ireland. तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए फिनलैंड। किस देश को हजार भूमि की, हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? फिनलैंड। फिनलैंड में बहुत ही ज़्यादा झीलें हैं, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। अगर एक तरीके से इसमें देखा जाए तो क्या हो जाएगा कि 26 परसेंट पर एक झील पड़ेगी, यानी कि इस तरीके से काउंट किया जाए कितने व्यक्तियों पर एक झील हो सकती है, तो 26 व्यक्तियों पर एक झील यहाँ पर हो जाएगी, यानी कि इतनी ज़्यादा झीलें हैं यहाँ पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। अफ्रीका महाद्वीप में निम्न में से कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? कौन सी निम्न में से भूमध्य रेखा पर स्थित है? Option A Tanganyika, option B Victoria, option C Nyasa, option D Kariba. तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, न्यासा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। विश्व की सर्वाधिक खारे झील, खारे जल की झील बान किस झील देश में स्थित है? तो बान झील जो है वो किस देश में स्थित है? अभी इससे पहले बताया, तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, तुर्की। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में। निम्नलिखित में से वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? यानी भूबद्ध का मतलब है जो चारों तरफ से घिरा हुआ है देशों से, ठीक है, कौन सा है? तो ऑप्शन ए लाल सागर, ऑप्शन बी तिमोर सागर, ऑप्शन सी उत्तरी सागर, ऑप्शन डी अरल सागर। तो यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा ऑप्शन डी अरल सागर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है? Option A Victoria, option B Nyasa, option C Tanganyika, option D Chad. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए विक्टोरिया, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया, ऑप्शन ए विक्टोरिया। निम्नलिखित में से किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? ऑप्शन ए बैकाल झील, ऑप्शन बी ग्रेट बियर झील, ऑप्शन सी करदा झील, ऑप्शन डी लिंकनवर झील। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, बैकाल झील। पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? बैकाल झील को, ध्यान रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। टानले सेप नाम झील निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? Option A Thailand, option B Cambodia, option C Indonesia, option D Laos. तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी कंबोडिया, तो ऑप्शन बी हो जाएगा कंबोडिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है? ऑप्शन ए कैस्पियन सागर, ऑप्शन बी काला सागर, ऑप्शन सी मृत सागर, ऑप्शन डी एजियन सागर। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी बिल्कुल राइट, कैस्पियन सागर। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है कैस्पियन सागर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ।
प्रसिद्ध अंगुलियों अंगुलियों नुमा झील क्षेत्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए, अंगुलियों नुमा जो झील है वो क्षेत्र है जो झीलों का, वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन बी ऑस्ट्रिया में, ऑप्शन सी सारा आ में मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका में, ऑप्शन डी ब्रिटेन में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो झीलों से संबंधित आपको 25 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं, तो आप लोग ध्यान से इसको करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली क्लासों की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आपको ऐसी ढेर सारी क्लासें मिलती रहें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और साथ ही साथ अगर इस क्वेश्चन पीडीएफ की आपको क्वेश्चन की पीडीएफ चाहिए तो आप क्या करिएगा, टेलीग्राम पे जाइए, US study 76 search करिए, वहाँ पर ज्वाइन करिए, आपको पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगी। और भी अगर जानकारी चाहिए और भी किसी चीज़ें चाहिए हैं पढ़ने के लिए तो आप लोग क्या कर सकते हैं, US study 76 Instagram पर जाइए, सर्च करिए US study 76, वहाँ आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए तो वहाँ से भी आप लोगों को चीज़ें मिलती रहेंगी पढ़ने के लिए। तो आज की क्लास को इतना ही रखते हैं, तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।